Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आज की डेट में अगर आप एक Smartphone यूज़ करते हैं ना तो आपके दिमाग में हमेशा सवाल आता होगा कि यार आपका फ़ोन कितना लंबा आप यूज़ कर पाएंगे, कितना ज़्यादा टाइम तक आप कोई फ़ोन यूज़ कर पाएंगे। और ख़ास करके जब भी आप कोई नया फ़ोन लेते हैं वो दिमाग में हमेशा होता है कि यार बस अब ये फ़ोन ले लिया है ना, अब मैं इसको कम से कम दो साल, तीन साल, पाँच साल यूज़ करूँगा। आज हम वीडियो देखते रहिए और मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि आखिर आपका फ़ोन कितना लंबा चलने वाला है। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। यार देखो अभी ना मतलब मुझसे भी ये सवाल आप में से काफ़ी व्यूअर्स करते रहते हैं कि यार एक फ़ोन बताओ बीस हज़ार के अंदर जो कि पाँच साल तक चल जाए, एक फ़ोन बताओ यार मेरे को चार साल तक, मतलब हमेशा हम देखते हैं टाइम के साथ साथ कि भाई आपका फ़ोन चल जाए दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, तो आखिर कितना लंबा आपका फ़ोन एक्चुअल में चलेगा। यार देखो बात अगर चलने की है सिंपल तो, तो फिर कोई उसकी उम्र नहीं है, चाहे उसको चलाए रखो। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि आप एज अ यूज़र कंफर्टेबली बिना किसी प्रॉब्लम को फेस किए एक फ़ोन को कितना लंबा यूज़ कर सकते हैं। गाइस देखो दो साल तो बड़े आराम से, आज की डेट में आप कोई भी फ़ोन अगर चूज़ करते हैं तो दो साल तक तो बिना किसी दिक्कत के आप उस फ़ोन को यूज़ कर पाएंगे, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। इसलिए दो साल तो आप कम से कम मान ही लो। हाँ, अगर फ़ोन एकदम ही आउटडेटेड है, जो आप आज ले रहे हैं वो ऑलरेडी बहुत पुराना मॉडल कोई हो चुका है, तो एक अलग बात है। अदरवाइज जो मार्केट में फिलहाल फोन्स मिल रहे हैं और जो ठीक ठाक प्राइस रेंज के आ रहे हैं, हाँ जियो फोन वगैरह की बात नहीं करता, बट अदरवाइज दो साल तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब होता क्या है ना, दिक्कत तब आती है जब आप उसको दो साल से लंबा खींचते हैं तो आपको अलग अलग जगहों से प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती है। जो सबसे पहली प्रॉब्लम है वो है Battery को लेके, क्योंकि फ़ोन में उसकी जो Battery आपको पता है कि टाइम के साथ साथ में डिग्रेड होती है, और अब जो Battery डिग्रेड हो रही है तो आपको एक टाइम के बाद में अच्छा बैकअप नहीं मिलेगा। अगर आपकी Battery एक दिन चलती तो बाद में you know शाम तक खत्म हो जाएगी, हो सकता है बाद में दिन में दो बार चार्ज करना पड़े, या हो सकता है Battery आपको काफ़ी पुअर जो है वो परफॉर्मेंस दे। तो ऐसे में क्योंकि हम जानते हैं कि Battery एक रिप्लेसेबल कंपोनेंट है, आपने Battery को रिप्लेस कर लिया तो आपकी दिक्कतें काफ़ी हद तक ठीक हो जाती हैं। तो ऐसे में Battery को तो खैर चेंज करना बनता ही है अगर आप फ़ोन को दो साल से लंबा खींच रहे हैं तो, क्योंकि आप खुद ही नोटिस करेंगे कि Battery इतनी सी नहीं चल रही है, तो चलो ठीक है ये वाली प्रॉब्लम भी हमने फिक्स कर ली है। इसके अलावा आपको कुछ कुछ और दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। एक चीज़ तो है भैया, वो ये कि कई बार स्पेशली मिड रेंज फ़ोन्स में जो कंपोनेंट्स की क्वालिटी होती है ना यार, वो इतनी अच्छी नहीं होती है, मतलब वो इतनी लॉन्ग लास्टिंग होती नहीं है। अभी आप जब आप फ़ोन ले रहे हैं पंद्रह अठारह बीस हज़ार का, इतना तो कुछ मार्जिन भी नहीं होता है। तो ऐसे में कंपनीज जो कंपोनेंट्स यूज़ करती है ना वो इतने अच्छी क्वालिटी वाले यूज़ नहीं करती हैं। हो सकता है आपको स्पीकर में दिक्कत आएगी, हो सकता है आपके ईयरपीस में दिक्कत आ रही है, हो सकता है आपके फ़ोन के अंदर वैसे कुछ स्क्रीन वगैरह में दिक्कत आ गई है। तो वो दिक्कतें अगर आपको फेस you know करनी पड़े तो फिर आपको वही है रोज़ रोज़ के अब ये ठीक करवाओ ठीक करवाओ, तो वो तो आप चाहेंगे नहीं। अगर हम माने आइडियल केस कि आपके पास में एक अच्छी क्वालिटी का Smartphone है, जो कि अगर आप एक अच्छे ब्रांड का एक अच्छा फ़ोन लेंगे तो चांसेस हैं कि होगा, तो कंपोनेंट्स की दिक्कत को भी चलो ठीक है हमने छोड़ दिया एक बार के लिए, आप उसको और लंबा खींच सकते हैं। दिक्कत यहाँ पे आती है कि जब ब्रांड खुद ही नहीं चाहता कि आप उस फ़ोन को इतना लंबा यूज़ करें, अब भाई आज की डेट में कंपनीज जहाँ पे हर दो दो महीने में नए नए मॉडल्स को लॉन्च करती हैं, तो वो तो नहीं चाहेंगे कि भैया आप जो है वो एक ही फ़ोन को लगाए हैं सीधा चार साल पाँच साल तक यूज़ कर रहे हैं। वो तो चाहती है ना कि भाई नया वाला फ़ोन लो ना, ये नया है हमारा eight nine ten eleven twelve. तो उसके लिए क्या होता है, अक्सर देखा है कि अपडेट्स वगैरह चलते हैं, कंपनीज जो हैं वो या तो आपको अपडेट्स देंगी ही नहीं कि भैया तुम पुराने वाला अपडेट के लेके you know phone को बस बैठे रहो, तो ऐसे में आप खुद ही हो जाओगे परेशान कि यार नया अपडेट तो आ नहीं रहा है, तो अब लगता है नया फ़ोन लेना पड़ेगा। या फिर वो अपडेट देंगी तो हो सकता है आपको उसके अंदर ही कुछ ना कुछ जो है वो प्रॉब्लम साथ में डाल के दे दे, जाने अनजाने में हमको पता नहीं है, बट देवता कोई नहीं है इस दुनिया में। तो ऐसे में आपको बग्स मिलेंगे, कभी Battery लाइफ एकदम ख़राब हो गई है, कभी फ़ोन एकदम स्लो हो गया है, कभी फ़ोन के अंदर कोई और दिक्कत आ गई है। तो वो सब जो चीज़ें हैं ना वो आपके एक्सपीरियंस को इतना अच्छा नहीं बनाए रखेंगी और इवेंचुअली आप गिव अप कर दोगे तीन चार साल बाद कि यार बस अब छोड़ो यार, नहीं हो पाएगा। मान लेते हैं कंपनी ने ऐसा भी नहीं किया, भैया कंपनीज बहुत बढ़िया थी और लंबे समय तक आपको सॉफ्टवेयर भी देती हैं बिना किसी दिक्कत के। For example Apple, for example Samsung ने जो रिसेंटली भी काम स्टार्ट किया है, फॉर एग्जाम्पल गूगल वगैरह, तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत फिर कब आ सकती है कि आपको परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी जब आप नए नए गेम्स, नई नई ऐप्स को यूज़ करेंगे, तो हो सकता है आपको वहाँ पे कुछ कंपैटिबिलिटी का इशू आए। ऑल्दो जो कंपैटिबिलिटी का इशू है वो नहीं आना चाहिए, बिकॉज अभी जैसे हम बात करते हैं बहुत कोई पुराना एंड्रॉयड वर्जन 4 5 6 उस ज़माने की बात कर रहे हैं, तो वो हो सकता है अभी कंपैटिबल नहीं है काफ़ी ऐप्स के लिए। लेकिन हाँ, अगर हम बात करें रिसेंट 4-5 साल की, तो सारे वर्जन सब चल जाते हैं। लेकिन कई बार आपको फॉर एग्जाम्पल कोई नया गेम आया, आपके फ़ोन में चल, चलाने का मन कर रहा है बट वो चल नहीं पा रहा है, आपके फ़ोन का जो हार्डवेयर है वो लिमिटेड है। तो यार देखो, मुद्दे की बात जो इन अ नटशेल अगर हम करें सोचे ना, तो अगर आपने एक अच्छा फ़ोन लिया है आज, अच्छे से मेरा मतलब यह है कि अगर आपने एक दमदार सॉलिड परफॉर्मेंस वाला एक अच्छा फ़ोन सोच समझ के लिया है, तो तो चांसेस हैं कि आप उसको 4-5 साल चला सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपने अभी आईफोन 13 लिया है तो 5 साल बिना किसी दिक्कत के चलेगा, मतलब आप बड़े आराम से कंफर्टेबली यूज़ कर पाएंगे, बिकॉज मैंने लोगों को 5 साल पुराना वाला आईफोन का मॉडल अभी तक यूज़ करते हुए देखा है बिना किसी दिक्कत के। या अगर हम बात करें you know one plus के फ्लैगशिप की, अगर हम बात करें गूगल के फ्लैगशिप की, अगर हम बात करें लेट्स से सैमसंग के फ्लैगशिप की, तो लोग यूज़ कर लेते हैं, इतना लंबा चल जाता है। लेकिन बाकी कंपनीज में दिक्कत कहीं ना कहीं ये आती है कि यार यूज़र तो आपको मिल जाएंगे आज की डेट के अंदर भी। आप अगर बताओगे नीचे कमेंट करते हुए कि आपको उसका 2016 कोई रेडमी का फ़ोन है जो आप आज यूज़ कर रहे हो, तो ऐसा नहीं कि वो चल नहीं पाएगा, चलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं आप कंफर्टेबल नहीं हो यार, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है उसके अंदर कि मतलब आपको पल पल में दिक्कतें आ रही हैं बट स्टिल आप यूज़ किए जा रहे हो। देखो it is not a ideal use case scenario. अगर हम बात करें आइडियल तरीके से तो फ़ोन को देखो 2 साल तक तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, बड़े आराम से चलना चाहिए, और आपको 2 साल से पहले फ़ोन चेंज भी नहीं करना चाहिए, ऐसी मेरी सलाह है। कई लोग जो होते हैं वो हर दो-दो महीने में, तीन-तीन महीने में फ़ोन ऐसे बदलते हैं ना, बिल्कुल कि अच्छा अब नया, ये नया, वो नया, पता नहीं क्या ही अचीव कर रहे हैं लाइफ में। 1-2 साल, 2 साल तो कोई दिक्कत नहीं है, 2 साल के ऊपर चला सकते हो, 3-4 साल की कोई दिक्कत नहीं है, और मैक्स स्ट्रेच बोलता हूँ 5 साल।
पाँच साल से लंबा अगर आप यूज़ कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को तो बिल्कुल मिस कर ही रहे हो, वो तो आप यूज़ कर नहीं पा रहे हो, ऊपर से आपका एक्सपीरियंस भी और बद से बदतर ही होगा, तो सेंस नहीं बनता है फिर वो Smartphone सिर्फ नाम का स्मार्ट होगा, वो आपको स्मार्ट बनाएगा नहीं। वैसे आप बताओ कि आप आइडियली फ़ोन को कितना लंबा यूज़ कर सकते हो, करंट जो मॉडल है उसको कितने लंबे टाइम से यूज़ कर रहे हो और कैसा एक्सपीरियंस रहा है, मुझे नीचे कमेंट करते हुए मन की बातें ज़रूर लिख के बता डालिए दोस्तों। बस फिलहाल में इतना ही। देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई और सलाह सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक और Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। दोस्तों में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।